कि है दोस्तों कैसे आप सबी में उम्मीद करता हूं आप सब एक दम मस होंगे सूप अब होंगे दोस्तों यह सेशन जो है एक बहुत ही स्पेशल सेशन है इसको मैं बोलता हूं अन निंजा सेशन तो इसमें कुछ अन कन्वेशनल टेक्निक्स के बारे में आपको बताऊंगा इसको डॉक्यमेंट जरूर कीजिए जबे दोस्तों आपकी स्पीड बहुत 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 दरीकेस जनरेट होगी दोस्तों आप में इसे वो स्ब्सक्रिप्शन लेने के लिए ये कोड़ यूज कर सकते हैं स्ची 26 आपको मस तरी अधरीकेसे डिसकान्ट मिले y is equals to 4 है अगर मैंने ये बोला कि दोस्तों x plus y की value है 4 और अगर मैं आप से ये बोलू कि यार एक बात बताओ अगर x and y दोनों के दोनों दोनों के दोनों x and y greater than equals to 0 है and integers है तो मुझे number of solutions बताओ ना कितने होंगे आप बोलेंगे सर ठीक है उसमें क्या ही है ये देखें सर 0 plus 4 1 plus 3 and 2 plus 2 लेकिन सर एक मिनट x की value 0 तो y की value 4 x की value 1 तो y की value 3 सहीं सर बिल्कु ठीक दिखा आपने सर एक और चीज़ हो सकती है interchange हो जाए x की value 4 तो y की value 0 x की value 3 तो y की value 1 नहीं से देखिए हो दोस्तों तो ये तो हो गए 5 solutions तर एक बात आई है इसमें कौन सी बड़ी un-ninja चीज़ करती है तो एकदम basic अलब गिनने का काम में समझ नहीं पाए आप इतना glorious कैसे बोल सकते हैं इसको रुको रुको अभी देखो दोस्तों ये एक बार आपको दिखाना ज़रुरी था अब आप इसको देखिएगा अब मैं आपको कुछ अपना तरीका बताता हूँ इसको use कीज़ेगा कभी भी number of solution वाले चीज़ आती है यहाँ पे बोला गिया कि x and y दोनों की दोनों values जहां greater than equals to 0 है और इंटीजर से मैं आपको एक चीज़ दे रहा हूं दोस्तों n plus r minus 1 c r minus 1 अपने copy में जरह यह चीज़ डॉक्यमेंट कीज़ेगा सरीक क्या है देखते हैं दोस्तों n plus r minus 1 c r minus 1 हमें बोला कि x plus y की value 4 है ना दोस्तों मैं यह बोल रहा हूं कभी भी आपके सामने इस तरह की question है x plus y is equals to 4 राइट तो आप क्या करें सबसे पहले ध्यान तो सुनीगा दोस्तों प्लीज मिसमत कीजिएगा मैं बोला ही हूं कि इस session आपको कुछ unconventional लेकिन मजदार तीदा हूंगा यह सब question यह उड़ जाएंगे सबसे पहले जो equals to के बाद जो value है यहां पर उपर जाके खड़े हो जाईए ठीके दोस्तों और उसके बात अब आप पूछे हाँ तुमको क्या मांगता है सर मेरी value और y की value दोनों की value greater than equal to 0 है दोनों से पूछो यार तुम लोग यह छोड़ो minimum बताओ minimum क्या चीए minimum तो 0 हो सकते हैं तो यहां से उठाके जो भी minimum value यह लोग demand कर रहे हैं उनको दे दो तो यहां तो कोई फरक नहीं पढ़ा सर अभी नहीं पढ़ा ना अभी सुनते जाना अब वापेस इसको लगा दिये यह n कहाए सर देखते आना और आर कहाए सर number of variables minus one c number of variables minus one four plus two six minus one दोस्तों five c one कितना answer है दोस्तों five क्या हम लोगों ने सब लिखा नहीं but we still got the answer साथ चले दोस्तों सर एक बार repeat करेंगे ज़रूर करूंगा मैंने बोला जो भी यहां पर लिखा हो इसके ऊपर जो है वह equal to के बाद वाली value और number of variables को बता रहा है minus one समझ गया सर आपका formula मुझे तो लगता है कि ना flop show हो जाएगा कब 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 जाएगा flop show अगर मैं आपको यह बोल दूना सर कि x and y positive integers हैं मतलब greater than zero बोल रहा है ना positive integers का मतलब है यह थापने ध्यान नहीं दिया गया x plus y यहाँ पर four मैं हूं शक्तिमान शक्तिमान बनके खड़े हो गया यहाँ पर क्या चाहिए लड़की है तुझे सर minimum one तो मांगता है तो यहाँ पर जाके खड़े हो गए सब दोनों से minimum मांगे one यह ले भाई one यहाँ से उठाके वन इसे दे दिये तुझे क्या चीह है यह ले भाई नया equation हो गया दोस्तों x plus y is equals to two और इसके बाद शक्तिमान गायब हुए कैसे जुक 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 जु two plus two four minus one three c one मतलब तीन वैल्यू से एक्स प्लस y प्लस z is equals to ten है और मुझे यह बोले कि यार एक बात बताओ number of solutions बताना से रह जब x y z greater than equals to zero है शक्तिमान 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 ने पूछा इन लोगों से आजी बोलो क्या मांगता है लड़कों क्या मांगता है अपने को बोलने का इन्होंने बोला सर मिनिमुम जीरो आरह यार बागो सेम का सेम होगे question n plus r minus 1 c r minus 1 मतलब सर आप यह बोल रहें n की वेल्योंगे 10 plus 3 minus 1 c 3 minus 10 plus 3 13 minus 1 होगे दोस्तों 12 12 c 2 66 answer है दोस्तों कहां निकालते रहते 66 पगला जाते है और सिर्फ यह कि यही क्यों यार शक्तिमान बोले यार मुकेश खना साब आते हैं आते हैं मजा आता है चोटे में देखने में आप लोग डोरेमोन और शिंचन देखते हैं तो आप लोग अभी वाले बच्चे शक्तिमान बोला यार तुम जाओ तो असे लगी लिए ये लिजे एक्स वाई जेड तीनों के तीनों पोजेटिव इंटीजर अलजेबरा में पूरा खेल ना दोस्तों जो डिफाइन करते हैं उसका होता है ठीक है दोस्तों शक्तिमान बोला कोई बात ने लड़कों चलो आ जाओ अब कुछ बात बनेगी अब आएगा मज़ा बिढू यह रहाट है शक्ति इमान यहां पर खड़ा है बोले अब बताओ क्या चाहिए तुमको सर मिनिममम बोलू क्या अरे बोलो यार बिंदास मांगो क्या चाहिए मिनिममम वैल्यू चेह ग्रेड़ दन वन ग्रेड़ द ग्रेड़ दोस्तों 9c2 9 into 8 होता है दोस्तों 72 का हाफ 36 तो कहां से सॉल करें तो कितना गीनें गया बताएगे दोस्तों आप मेंसे कुछ लोगों को लग साथ है सर पता है कि आपने ही साथ से असान असान कोशन दे रहा है तो इसको बड़ा कर दो बड़ा कर दो ये लिखा था ना मैंने कोशन इसको ले लो चलो ये लो इसको ले लेते हैं कि X जो है greater than equals to 0 ले लो Y greater than 0 ले लो और किता ल शक्तिमान शक्तिमान को बुलाना पड़ा हमको सर जी मुखिष खर्ना साहब बता और रटके सर जी इसको minimum value चाहिए ये लो कितना मांगता है यार तुझे minimum एक मिनिमम कितना मांगता है बाबू जीरो तो इतना confidence जीरो बड़ा भाग जा इसको 0 जाजिए तुमें कितना बाबू तो नए equation x plus y plus z is equals to 7 पस होगे दोस्तों मैंने बोला दोस्तों आपको n plus r minus 1 3 r minus थे दोस्तों एन मतलब ये रहा दोस्तों 7 7 plus 3 minus 1 c 3 minus 1 7 plus 3 10 minus 1 दोस्तों 7 plus 3 10 minus 1 होगे दोस्तों 9 c 2 9 into 8 दोस्तों 72 का हाफ कले 36 मजाय के निया दोस्तों मजाय के ने और और बड़ा लूंगा question अरे ले लो भाई ये लो x plus y plus z is equals to 15 ये लो चलो अगर अभी भी ऐसा लग रहा है आपको ये लो x value greater than 1 y value greater than 2 z value greater than 3 मजाय नहीं है किसको बुलाओगी यह मत भूला शक्तिमान अरे यार शक्तिमान साब को तो बुलाना ना तो मेरे फेवरेट आरें इंडिया के शक्तिमान ना शक्तिमान से उपर कुछ ने भाई साब शक्तिमान मतलब समझेंगे सब्सक्राइब लिए बहुत एकदम मुखेश खन्ना साब ने कर दिया भाई जीवन तभी नहीं कर दिया ब्रह्म जब बने जाना भीष्ण पितामा बस बस यह मुखेश खन्ना साब के लिए भाई साब न तो यहां पर गये तो यह आगये शक्तिमान हाँ जी क्या मांगता रड़के सब लोग सब्सक्राइब एक्स प्लस वाई प्लस जड़के सब्सक्राइब कर दिया है तो यह आपके लिए स्टूडेंट धर्मा देता हूँ कोई आसान नहीं क्यों दूँगा आसान कोशन आप मेरे स्टूडेंट हो मैं आसान सवाल ही ने उठता देने का मज़ा तो तभी है ना यार जब टाफ कोशन वोग कम ठहीं पर मनाया है यह लोग सबसे पहला कोशन ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ए इस इकोल सू ट्व बान दोनों के दोनों कोशन मताईएगा कॉमेंट बॉक से मताईएगा पिछले कुछ वक्त पहले अगर यह सवाल दिया हो तो तो इंपॉसिबल लगता जो अभी लिखने जा रहा हूं लेकिन आप बना पाएंगे किने अपने लड़के ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी अप स्लिशन जीशन बताए हैंगे कि बताएंगे दोस्तनों मज़ा आप हैं लेके घम में इसे आएखर अजून परोड़ुक यहां 再見 क्या हूं सब्सक्राइब कहते हäre occurs और उसमें लेकुक्ति लिख यह थैप कोश्य लाइका तो बहुत फरक पड़ता है, किसी की मोटिवेशन को फरक पड़ता है हम लोग आपके ना, मैं आप सभी लोग दोस्तिते लोग वो यूटिव में प्रोवाइड करते हैं कोई कहीं से भी हो, यागिन बहुत महनत लग से आप लोग के लिए वीडियो बनाते है और आपको एक great news देता हूं दोस्तों, आप लोग में से कई बार, पुझे सर आपका plus का course का बार है आज मेरे पास news है, 16th August आप में से वो लोग जिन्हों अभी तक subscribe नहीं कियोगा दोस्तों, यह record ST26, magical code है, यूज़ कीजेगा आपको immediate इसमें discount मिलेगा सर्क क्या होता है प्लस में, दोस्तों आप anacademy के app में यह website में जाएंगे तो plus या iconic कोई भी subscription आप ले सकते हैं, उसमें आपको live classes भी मिलेंगे और recorded sessions भी मिलेंगे दोस्तों, सुपब ताइप से, एक single stop पे preparatory notes मिलेंगे, dedicated doubt clearing sessions दोस्तों, जैसे मैं अपने contest में बताता हूँ, 16 से मेरा batch आ रहा है, most likely 16 से ही आ रहा है, ठीके दोस्तों, तो Monday से Thursday, चार दिन आपको पढ़ाओंगा, हर session मेरा 90 minutes का होगा, Friday को dedicatedly 90 minutes का doubt clearing session हर week होगा, Sunday को हर week में, आपने देखा मेरे test कैसे रहता है, तो हर Sunday को सुबा 9 बजी, सब 9 बजी रहेगा, कहीं कुछ feeling होगा, एकदम मज़ा रहेगा, smooth तरीके से पढ़ाई रहेगा, मैं पूरे trip के दौरान आपके साथ रहूँगा, आपको मेरा promise है, आपको पूर aptitude से प्यार हो जाए का, बहतरी next level test होता है, दोस्तों, fully इसको ना benefits के avail कीजेगा, दोस्तों, ये सारे के सारे batches भी 4th August को start हो और मेरा batch start हो रहा है, 16th August को ready रहेगा, दोस्तों, आपको इस से प्यार होगा की नहीं होता है, आप लोगों से जितने भी students है, special class को भरबूर enjoy कर रहें की नहीं, और ज सारे के सारे बचे, हर Saturday को, रात को 9 बचे, कम से कम एक special class अपने को attend करना ही है, 9-10 मेरे साथ test देते हैं, मैं आपको बोले हैं, revolution का एक simple definition मेरी भाशा में है, each one of us when we say we are powerful beyond measures, दोस्तों, unacademic app पे जा कि ये gate ESE and campus placement का गजब को combo offer चरह जरूर देखिएगा, और चाहे आप gate की त्यारी करे, CAT की, UPSC की, IIT की, NEET की, ये रहा वो magical code जो आपको use करना है, ST26, दोस्तों, example देते हूं, जिसे आपका एकाद दो subject week है, तो आप ये subscription ले सकते हैं, अगर आप एक साल के त्यारी करना चाहते हैं, और दो साल की profession करना चाहते हैं, तो ये ले सकते हैं, कोई भी ची आप जरूब फॉलो कीजएगा, और हर चीज दोस्तों, जो मैं यूट्यूब में पढ़ाता हूं, वो content आपको यहाँ, एफटेक्स वैसे मिल जाएगा, दोस्तों, ये चैनल आप ही लोग का है, हम लोग बहुत close हैं, 100K के, मैं उमीद करता हूं कि हम लोग 15th August इस बने अब टेक केर, जय हिंद दोस्तों